नमस्कार दोस्तों रुजना राश्वीफल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथ भी पहला आइकन को प्रिश्वर दें ताके दोस्तों आपकी राश्वीफल से जुड़ी सभी जानकारियां शब्से पहले आप तक पहुंश के और आप उन्हें देखकर अपन भी को मारत तरब से डेर जारी शुप कमना है तो आई दोस्तों से कि शाथ बात करते हैं यश्में गरहों के जिद्धी केश होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन्हें शब्सक्राइब की राश्य पर क्या होगा किन किन्स जिद्धों को लिकर यश्में आपको सावधार होगा और आगर कौन कौन से कारी आपके लिए भाकी शलोंगे यश्में आपका लब लाइप स्वास्त के रियर और धन के शिद्धे केश रहेंगी शाथे दोस्तों वीडियो के मद्ध में आप शबी के लिए बहुत यह अच्छी विचार दे गए हैं जिनिया आप ज़रू दोस्तों बीता हुआ कल अगर वर्तमान पर नकार्दमक परवाव डालने लगे तो बीते हुए कल को जहर समझ कर हमें त्याग देना चाहिए हमें किसी भी खाश शमय का अंतिजार नहीं करना चाहिए बलकि अपने हर शमय को खाश बनाने की पूरी कोसिश करनी चाहिए दोस्तों जब तक आप अपने अतित को याद करते रहेंगे भज की उजनाएं नहीं बना पाएंगे शमय दिखाई ने देता पर बहुत ही कुछ दिखा जाता है आप यह नहीं कह सकते कि आपके पास शमय नहीं है क्योंकि आपको भी दिन में उतना ही शमय मिलता है उतना शमय महान और शफल लोगों को मिलता है दोस्तों जिन्दगी में जो भी हासिल करना हो उसे वक्त पर हासिल करो क्योंकि जिन्दगी मोके कम और धोके जाना देती है किसी अच्छे काम की शुरुआत करने के लिए कोई शमय बुरा नहीं होता दोस्तों खुश नसीब है वो जिसने अपने आज का समयधारी सिस्नुम जाल किया क्योंकि कल कभी आता नहीं और आज कभी जाता नहीं दोस्तों जो व्यक्ति जीवन में शमय का ध्यान नहीं रखता उसके साथ असफलता और प्रिक्षा का मोई होगा ये शमे आप अपने दिंचिरिया में कुछ बदलाव लाने का प्रयाश कर रहे हैं वे आपके लिए फायदे मन्द भी शाविद होंगे कुछ शमे आत्म केंदरित होकर अपने बारे में चिंतन में शमे को उदित करें आपको कई उलजेवे शवालों काई में जवाब प्राप्त होगा शादि दोस्तों यश्मे अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मे आकारण ही मन्य में कुछ उदासी जीसी इस्तिती भी रहे शकती है पेसे की उधारी शमन्दी लेंदे ना करें दोस्तों यश्मी इन बातों पर आपको धियान रखना चाहिए नईदी की शमन्दियों के शाथ किज़ी भी परकार की गलत फेहमी उत्पन होने शे आपसी शमन्द भी खराब हो चकते हैं यश्मनाई बनाने के साथ साथ उन्हें कारी रूप देना भी आपके लिए यश्मी आऊश्र होंगी तो दोस्तों यश्मी आपको इन बातों पर गौर करना चाहिए इसके उपरादी दोस्तों यश्मी आपके लिश्मी होंगे आपको बता दे परिवार के लिए किषी को आपके शायता की जरुत प्रिहों उनको मदद करने शिपप पहले आपको अपनी शंता को पहचाणना चाहिए। क्योंकर जिए आपके यहत्ति में भी घरावटा सब्सक्ति है तो दो सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दो अजय घ्याशने कि हैंant आपके श्वेंग के द्वारा ही लिएगे निरले ज्यादा उचित रहेंगे दूसरों पर निर्भार्य आप ना रहें इसो शमय है आपके लिए अपने व्यक्तित्तों और प्रश्ण डैल्टी को निखारने का शमय होगा और इनमें काफी हद तक आपको प्लब्धी भी हाशि हो रही है दोस्तों कुछ शमय अपने परिवार वापर निर्दी के शम्द्यों के साथ सम्द्दों को मदूर बनाने में भी वैक्तित करना बहुत है आपको बता दे कि मन में बढ़़ा तनाव आपके लिए तकलिब का कारण होगा यह समय है किसी विस्वे में सोच्टेश मे आपको यह ध्यान रखना है कि केवल आप अपने विचारों में ही खो रहे हैं जिसके वज़शे आपको पस्तिती में कटना या नजरा रही है या फिर सच में पस्तिती इतनी ही कठीन है जब तक इस बात का उलकर नहीं होगा तब तक आपको मार्ग प्राप्त होना मुश्की लग रहा है तो दोस्तों यश्मे अपने इनी बातों पर आपको गौर करना चाहिए इसको प्राण दोस्तों यश्मे आपके लिए जो सम्होंगे आपको बता दे कि समाजिक विधिया में आपका दिखता श्रमे भी वतित होगा प्रिवार में चल रही अश्वस्ता को दूर करने के लिए आप कुछ महत्पुन कदम भी इसमे उठाएंगे किसी सुप्चमितकों का अशिरवाद आप और फिर सुप्कमने आपको इसमे वर्दान की तरह महसूस होगा पड़ुस्यों के शाथ किसी परकार की अन्बन रह शक्ती है तो दोस्तों संब्दों में खटास ना आने दे किसे से बाचित करतेश में अपने शब्दों का जो है विस्स रूप से ध्यान रखे दोस्तों आपको बता दें कि कटू भाषा का प्रियुक करना आपके लिए यश्मे उचित नहीं होगा तो दोस्तों यश्मे अपने वानी पर भी श्यूम रखें अपनी कोई भी महत्पून बात किसी के समख्च सरवजिनिकर ना करें इश्मे आपको बता दें कि हर बात और हर निरले में शमल कर आगे बढ़ने पर यश्मे आपको जो है सफलता प्रात होगा अभी तक आपने जो भी लक्षी रखे थे उनके बारे में अलुकन किया भी जाएगा दोस्तों आपकी वज़े से किसी का भी नुक्षान ना हो इस बात की जिम्मेदारी आप हमेशा से ही लेते हैं फिर भी दोस्तों कुछ हद तक लोग अपने निरले के वज़े से यही नुक्षान के लिए जिम्मेदार होते हैं इस बात को भी आप समझें। से खर्चे सामने आएंगे जहां पर कटोती करना शंभव नहीं होगा यह में बहुत अधिक के सोच विजार करके अपने कारियों को अंजाम दें अनावश्यक ही किसी की वज़ा से दिज्रिया अस्त व्यस्त भी हो शकती है तो दोस्तों यह में शावधा रेना होगा इसको पा दें कि आपका दिकतर ध्यान पेशे से समधित बातों में ही अटका होगा काम करने के बावजुद भी पेशा ना देख पाना आपको इसमें थोड़ा सा तकलिक भी देश सकता है जिन लोगों से उधार लिया है उनको वापस करने के लिए पतन आपके दौरा यह में किये भी के लिए बहुत अधिक शंगर्स वाफिर परिश्णम आपको करना होगा कुछ चुनोतियों भी आपके शामने आने वाली है सरकारी शवारत वेक्तियों के लिए समय जो है बहुत ही महत्पुन होंगे और आपके उपर महत्पुन कारेबार भी आने की वज़श्य आपके जि समय होंगे आपको बता दे कि पारिवरी वहस्ता के वज़श्य भी बिजनस में ज्यादा ध्यान भी आपे शमें नहीं दे पाएंगे परंदू दोस्तों करमच्यारियों का शयोग कार्षेतर की वहस्ता को उचित बनाकर रखेगा जमिन ज्यादा स्वंधी वाईश्य में को सब्सक्राइब आपको बता दे कि दोस्तों कारषेतर में नवीकरन शमंदी कुछ योजनाई बनेगी और यह बदलाओ आपके विजनस के कामों में शफलता देगा दोस्तों अपने महत्पुन चीज़ों की देखवाल स्वेंग करें दोस्तों पर विश्वास करना इसमें आ दोस्तों यह बिजनस के काम में प्रोड़क्टी को मेहतर बना कर रखें दोस्तों साइधर शमंदी बिजनस में योजनापत तरिके से काप करना आपके लिए लाबदाग रहेगा प्रदू यह धियान रहें कि छोटी से लपरवाई से कोई बड़ा ओर भी हां से निकल सकता ह या फिर डिल कैंसील हो सकती है तो दोसों येश में लापरवाई करना आपके लिए नुक्षान दाइक हो सकता है इस बात को आपको धियान में रखना चाहिए इसको प्राव दोसों येश में अगर आपकी लव लाइप को लेकर बात करें अर्थात आपके पारिविग जोन की तो दोसों येश में दाम पते जिवन में सुधार आएगा दाम पते जिवन मदूर रहेगा ये वर्त की मौज मस्ती में श्रमी बरवात ना करें तथा अपने केरियर फर आपको दिहान देना चाहिए आपके निरले की प्रति पार्टनर की नाराजगी भी थोड़शी पतनी की बहतर शमाज़स भी बना रहेगा दोस्तों के साथ मेली मिलाप दिन को और भी खुश्टमा बनाएगा इसके साथ दोस्तों येश में आपके लव लाइफ के लिए समय होंगे आपको बता दें कि अपनी भावनों को पार्टनर के श्रमने व्यक्त करना आपको थोड आपको उचित शमाधान भी प्राप्त होगा, बच्चे अपनी पढ़ाई के प्रती जो है सजक रहें, उनका आपको यश में ध्यान रहना चाहिए, इस गुप्रांतों से यश में आपके लव लाइफ प्लीज समयोंगे, दोस्तों आपको बता दे कि पती पत्रे के बीच किछ प्रता रहेंगी, इसको प्राप्तों यश में अगर आपकी स्वास्त को लेकर बात के नठाथ आपकी हेल्थ की, तो दोस्तों यश में ठकान की हो जैसे नसों में खिचाव, और दर्द की समस्या रह शक्ती है, योगा और व्याम आपको इसमें करना चाहिए, यह आपका उत पहस्ता रहें, तदा बहतर होगा कि वहान का परयोग यश में आपको ना करे, इसको प्राप्तों यश में आपके स्वास्त को लिए रहेंगी, जैसे नसाथ हänderते नठाद गर्दर्दी में गुलावी और भागत हैं करे घ forgiveness काORA बहां है लाहा हुझ Are You